हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो आज हम लोग बिल्कुल आसान तरीके से बिना झंझट के halwai style jalebi बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी हमारी जलेबी बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जलेबी बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग एक कटोरी मैदा ले लेंगे और मैदा ले लेने के बाद हम लोग यहाँ पे एक आम ले लिए। तो सबसे पहले हम लोग आम को काट लेंगे और काट लेने के बाद इसका हमें प्यूरी रेडी कर लेना है। तो ये देखिए आम का यहाँ पे प्यूरी रेडी हो चुका है। तो अब हम लोग इसे मैदा में ऐड कर देंगे। तो आज हम लोग जलेबी की रेसिपी थोड़ा सा डिफरेंट बना रहे हैं, बट इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और उसके बाद हम लोग आधा कटोरी की लगभग खट्टी दही ऐड कर देंगे। तो ज़्यादा खट्टी दही हमें ऐड नहीं करना है और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स हो जाने के बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए हमें इसका घोल रेडी कर लेना है। एक बार में ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, वरना घोल हमारा पतला हो जाएगा। तो ये देखिए कुछ इसी तरीके का घोल हमें रेडी करना है। देखिए घोल हमारा एक धारा में नीचे गिर रहा है, इसका मतलब बैटर हमारा बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो अब हम लोग इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो लगभग 15 से 20 मिनट हमें इसे रेस्ट होने के लिए छोड़ देना है। तो अब हम लोग चाशनी बना लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए हम लोग पतीला चढ़ा देंगे और पतीला में हमें एक कटोरी के लगभग चीनी ऐड कर देना है और एक कटोरी चीनी में हमें एक कटोरी पानी ऐड कर तो अब हम लोग इसमें इलायची ऐड कर देंगे और इलायची से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। इलायची ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें नींबू का रस ऐड कर देंगे एक चम्मच। और नींबू का रस ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें केसर के धागे ऐड कर देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर इससे कलर बहुत ही प्यारा आएगा। या फिर आप चाहे तो ऑरेंज फूड कलर या केसर फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो अब आप यहाँ पे ध्यान दें कि चाशनी को हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है। एक दो तार वाले चाशनी हमें नहीं चाहिए जलेबी के लिए। बस थोड़ा सा चिपचिपाहट आ जाए तो हम लोग फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो एक बार मैं इसे चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए चाशनी हमारी रेडी हो चुकी है। तो जलेबी की चाशनी हल्की पतली ही रहती है, जिससे कि जलेबी के अंदर अच्छे से जा सके और जलेबी हमारा जूसी बने। तो चाशनी हमारा रेडी हो चुका है। तो अब हम लोग फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो 20 मिनट हो चुका है। तो अब हम लोग इसमें बेकिंग पाउडर ऐड कर देंगे वन थर्ड टीस्पून। और बेकिंग पाउडर ऐड कर देने के बाद हल्का सा पानी डाल देंगे जिससे कि एक्टिवेट हो जाए। और उसके बाद एक ही डायरेक्शन में इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब हम लोग जलेबी मेकर में बैटर को फिल कर लेंगे। आप चाहे तो दूध वाला जो प्लास्टिक आता है उसमें भी आप इसे फिल करके आराम से जलेबी बना सकते हैं। तो अब हम लोग कढ़ाई चढ़ा देंगे और कढ़ाई में तेल डाल देंगे और तेल को मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लेंगे। और तेल में जब ऐसे बबल्स बन जाए तब हम लोग इसमें जलेबी बनाना शुरू कर देंगे।
तो बस आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दें कि ज़्यादा मोटी जलेबी हमें नहीं बनानी है, वरना जलेबी हमारा क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो बस मीडियम साइज़ में हमें जलेबी बना लेना है, बाकी आप छोटा बड़ा जैसा मन वैसा जलेबी बना सकते हैं। और उसके बाद हमें लो फ्लेम पे इसे अच्छे से गोल्डन होने तक भून लेना है। और एक तरफ अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद हम लोग इसे पलट देंगे। तो टोंग की हेल्प से हमें इसे अच्छे से पलटना है, जिससे हम रोटी बनाते हैं। और दोनों तरफ से अच्छे से भुन जाने के बाद हम लोग इसे चाशनी में डाल देंगे। तो लगभग एक मिनट के लिए हमें इसे चाशनी में छोड़ देना है, पर ज़्यादा नहीं छोड़ना है, वरना हमारा जलेबी सॉफ्ट हो जाएगा। और बस ध्यान आप ये रखिए कि चाशनी भी हमारा गर्म हो। और जब जलेबी अच्छे से चाशनी को सोख कर लेगा तब हम लोग इसे निकाल लेंगे। और ठीक इसी तरीके से हम लोग जलेबी बना लेंगे। तो हो सकता है फर्स्ट ट्राई में आपको अच्छा ना बने, बट सेकेंड ट्राई में ज़रूर अच्छा बनेगा। तो ये देखिए, बिल्कुल हलवाई स्टाइल में क्रिस्पी जूसी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी जलेबी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। और बहुत ही कम समय में बिना झंझट के हमारी जलेबी बन गई है। बस आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है, इससे आपका जलेबी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। जैसे कि जलेबी बनाने वक्त तेल को ना ही ज़्यादा गर्म रखना है, ना ही कम गर्म रखना है। और जलेबी बन जाने के बाद चाशनी भी गर्म होनी चाहिए, इससे चाशनी अच्छे से एब्जॉर्व कर पाएगा जलेबी। तो बस इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, तो आपकी भी जलेबी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी then please मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। लाइक करें, कमेंट करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताएं कि आपको
कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.